Unacademy Classes पर आप पढ़ रहे हैं यहाँ पर क्लास टेंथ की NCERT और चैप्टर चल रहा है Trigonometry यानी त्रिकोणमिति। इसके एक्सरसाइज हम पढ़ रहे हैं यहाँ 8.2। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और उसके बगल में बेल आइकन बना हुआ उसे आप पुश करना कतई ना भूलें। देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर टू हम पढ़ेंगे, इसके पहले हम वन पढ़ चुके हैं। और आपसे एक अनुरोध है कि आप टेक्स्ट बुक अपनी अपने सामने रखिए और नोटबुक रखिए, एक साथ साथ ही साथ हमारे पढ़ते चलिए, जिससे आपको बहुत आसान सा लगेगा कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो आपकी ज़्यादा समझ में आएगा। तो यानी आपको अपनी टेक्स्ट बुक यानी बुक जो है आपकी मैथमेटिक्स की उसको सामने रखना है। जैसे यहाँ पर इन्होंने पहला क्वेश्चन बताया है, जो क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, उसको इन्होंने बताया कि two tan thirty and one plus tan square thirty, इसका मान निकालना है और मान निकाल के बताना है कि इसमें से कौन सा इन चारों ऑप्शन में से सही होगा, ये बताना है। तो हमको पहले क्या करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो देखिए आप यहाँ पर जब आप सॉल्व करेंगे तो देखिए टू, यहीं पर अगर हम आपको सॉल्व करके दिखाएँ तो यहाँ पर टू है और उसके बाद आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर थर्टी, टेन थर्टी का जो मान होता है वो वन बाई रूट थ्री होता है। इसके नीचे वन प्लस टेन थर्टी है तो यहाँ भी वन बाई रूट थ्री होगा और इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। अब आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए टू बाई रूट थ्री मिलेगा आपको यहाँ पर, और यहाँ जो आपको मिलेगा वो one plus one by three मिलेगा इस तरीके से। अब आप जब लासा यहाँ लेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा, यहाँ आपको मिलेगा टू तो ऊपर रहेगा, रूट थ्री रहेगा और नीचे रहेगा three plus one divided by three. आप जब इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपको two by root three divided by four by three आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और ये चीज़ जो मिलेगी, आप देखिए ये चीज़ जो मिली है आपको इस तरीके की, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा। यहाँ पर आप जैसे ही चेंजेस करेंगे तो आपको मिल जाएगा कुछ इस तरीके का, टू बाई रूट थ्री है और जैसे ही आप चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में लाएँगे तो थ्री ऊपर आ जाएगा और फोर नीचे हो जाएगा। आप इसको डिवाइड कर देंगे और डिवाइड करेंगे तो टू नीचे आ जाएगा, इससे इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ रूट थ्री मिल जाएगा आपको, तो यहाँ root three divided by two आपको आंसर मिलेगा। और आप जानते हैं root three divided by two जो आंसर है वो किसकी वैल्यू के बराबर है, ये साइन जो है सिक्सटी के बराबर है। ये साइन सिक्सटी के बराबर आपका जो ऑप्शन है ए वाला ऑप्शन वो मैच कर रहा है। तो यानी यहाँ पर जो विकल्प सही होगा वो हमारा ए विकल्प इस प्रकार सही हो जाएगा, यानी हमें ए विकल्प यहाँ मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, आप सेकंड पार्ट की हम बात करते हैं तो सेकंड पार्ट में आप जैसे ही वन माइनस वन का होल स्क्वायर और नीचे वन प्लस वन का होल स्क्वायर रखेंगे तो ऊपर आपको जीरो मिलेगा, नीचे आपको क्या मिलेगा, नीचे मिलेगा आपको टू। फाइनली आंसर आपको मिलेगा ज़ीरो। अब आप जानते हैं ज़ीरो आपको क्या मिलता है, ज़ीरो तब आपको मिलेगा, यहाँ पर देखिए दिया भी गया है, तो आपका जो विकल्प है वो डी हो जाता है। इस प्रकार इसका विकल्प जो सही होगा वो डी सही हो जाएगा। अब आइए यहाँ थर्ड पार्ट की तरफ। थर्ड पार्ट में जब हम चलते हैं तो देखिए आपके पास क्या है कि sine two A two sine A है, तब सत्य होगा जब ए बराबर होगा। अब इन्होंने कहा कि ए कब बराबर होगा, तो हम मान लेते हैं ए बराबर जीरो रख देते हैं। जैसे हमने कहा कि ए बराबर हम जीरो रख देते हैं तो हमें क्या मिलेगा, साइन टू ए का मान हम जैसे ही रखेंगे तो हमको यहाँ मिलेगा sine two and zero degree. यहाँ पर ये चीज़ होगी, जैसे ए का मान हमने जीरो रखा तो जीरो डिग्री रख दिया जहाँ ऐसे, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा sine zero degree. Zero degree का मान क्या होता है, जीरो होता है, यानी इस स्थिति में आपको जीरो मिलेगा। अब आप इसी का मान जब दोबारा लिखेंगे, यानी ये तो हमारा इस साइड का मान हो गया। अब हम इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा, टू साइन ए है और इसकी जगह पर टू साइन हम रखेंगे जीरो, जीरो रखेंगे तो यहाँ क्या मिलेगा, टू, और साइन जीरो का मान क्या होता है, जीरो होता है। यहाँ भी आपको क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। यानी इस कंडीशन में आपको क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। यानी ए का मान जो है अगर हम जीरो डिग्री रख दें तो मान हमें क्या मिल जाएगा, जीरो मिल जाएगा। तो इस प्रकार आपका क्या आंसर सही हो गया, ए पार्ट आपका सही हो जाता है, जो विकल्प है आपका वो ए सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम फोर्थ पार्ट की तरफ। तो फोर्थ पार्ट में आप देखिए टू मल्टीप्लाइड बाई आपको जो मिलेगा यहाँ पर टू मल्टीप्लाइड बाई जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, अब देखिए यहाँ two multiplied by tan thirty है, टेन थर्टी का मान आप जानते हैं वन बाई रूट थ्री है और डिवाइडेड बाई आपको क्या मिलेगा, one minus one by root three का होल स्क्वायर रहेगा। अब यहाँ पर आप टू बाई रूट थ्री तो अब यहाँ लिख सकते हैं, नीचे बटे में आप one minus one by three लिख सकते हैं। आप लासा लेंगे तो आपको क्या मिलेगा, टू बाई रूट थ्री लिखेंगे और यहाँ नीचे में क्या मिलेगा, थ्री माइनस वन बाई आपको थ्री मिल जाएगा, कुछ इस तरीके का मिलेगा। अब ये टू बाई थ्री हो जाएगा, यहाँ पर यहाँ जो मिलेगा आपको वो क्या मिल जाएगा, टू बाई थ्री मिल जाएगा। आप इसको पलट दीजिए, जैसे ही आप पलटेंगे इसको तो देखिए आपको क्या मिलेगा। पलटने के बाद आपके पास जो चीज़ हो जाएगी वो होगी टू बाई रूट थ्री मिलेगा और थ्री बाई टू मिलेगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपको आंसर मिलेगा यहाँ पर ये कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। अब नीचे तो रूट है, तो आप क्या करिए, ऊपर नीचे रूट से अब मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जब मल्टीप्लाई आप कर देंगे तो देखिए यहाँ पर आपको जो मिलेगा, तो यहाँ मिलेगा three root three divided by three, ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया। अब आंसर मिला आपको रूट थ्री। रूट थ्री आप जानते हैं कब होता है, तो यहाँ टेन के ही दिए हैं, तो टेन थर्टी पे जो है आपको रूट थ्री का मान मिल जाएगा, यानी टेन, टेन थर्टी पे नहीं, टेन सिक्सटी पे जो आपको है यहाँ पर आपको मान मिल जाएगा। देखिए यहाँ जो मान मिलेगा वो क्या मिलेगा, यहाँ पर मान आपको मिलेगा वो टेन सिक्सटी पर मिलेगा, यानी टेन सिक्सटी, यानी ये वाला आपका ऑप्शन सही होगा। यानी टेन सिक्सटी आप टेबल जो हमने पढ़ाई थी उसमें आप देखेंगे तो ये टेन सिक्सटी का मान रूट थ्री होता है। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड जो आपसे कहता है वो क्या कह रहा है कि tan A plus B root three दिया गया है और tan A minus B one by root three दिया गया है। ए प्लस बी नब्बे से जीरो के बीच में रहेगा, ए बड़ा है बी से, तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर जब हम सॉल्व करेंगे इसको तो देखिए मान कैसे निकालना, तो हम तालिका से अगर हम जाने तो देखिए यहाँ पर मिलेगा टेन सिक्सटी अगर हम ले लें तो हमें मिलेगा रूट थ्री। ये हमारी समीकरण हो गई पहली। दूसरी है देखिए टेन ए प्लस बी, क्योंकि वहां पर रूट थ्री ही तो दिया है इसलिए हमने इस चीज़ को माना, यही चीज़ तो हमें दी गई है समीकरण दो में, ये समीकरण दो है। अब जब हम कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या मिलेगा, A plus B equal to आपको क्या मिलेगा, A plus B equal to sixty मिल जाएगा, क्योंकि दोनों की जगह पर रूट थ्री रूट थ्री आ रहा है। तो हमने जब कंपेयर किया तो हमें क्या मिला, यहाँ ये चीज़ मिल जाती है। और ए मल्टीप्लाइड बाई बी की बात करें अगर, तो ए मल्टीप्लाइड बाई जब बी की हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ हमको दिया है वन बाई रूट थ्री दिया गया है। यहाँ जो हमको दिया गया है वो ए इंटू बी का जो मान दिया गया है वो ए और बी की अगर हम बात करें तो हमें वन बाई रूट थ्री था तो उसका मान कितना होगा, थर्टी होगा। ये हो गया। अब हम इन दोनों समीकरणों की सहायता से हम ए और बी का मान निकाल सकते हैं। अब यहाँ से निकाल के वहां रख दें तो हमें कैसे मिलेगा, दोनों समीकरण को जो है हम देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ आपके पास क्या है, ए माइ यहाँ पर ए माइनस बी है और यहाँ ए प्लस बी है। तो आपने जो किया है एक बार आपने लिखा, देखिए ए प्लस बी लिखा तो ये आपको मिला सिक्सटी, और एक बार ए माइनस बी लिखा तो आपको मिला थर्टी, क्योंकि वहाँ रूट थ्री है। आप दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ मिलेगा two A equal to ninety, ये चीज़ मिल गई। और यहाँ जब ए का मान आप निकालेंगे तो नाइन्टी डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, तो ए बराबर आपको क्या मिलेगा, आपको फोर्टी फाइव मिल जाएगा। यानी ए बराबर आपको क्या मिलेगा, नाइन्टी डिवाइडेड बाई टू, यानी आपको फोर्टी फाइव डिग्री यहाँ आंसर मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपकी समझ में आ। अब आगे आप देखिए यहाँ पर कि क्वेश्चन नंबर जो फोर है वो क्या कह रहा है, बताइए कि निम्नलिखित में से कौन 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 सत्य है और कौन सा असत्य है, और कारण देकर आपको पुष्टि करनी है। तो यहाँ पर जो आपको मिलेगा वो आप देखना पड़ेगा आपको कि sine A plus B is equal to sine A plus B. अब यहाँ क्या करिए, आप ए की कोई वैल्यू मान लीजिए यहाँ पर सीधा सा आपको जो अच्छा लगे, जैसे हमने मान लिया कि थर्टी है, इसी तरीके से बी की वैल्यू आप मान लीजिए, मान लीजिए सिक्सटी हमने मान लिया, तो दोनों का एडिशन जो है नब्बे हो जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पर अगर हम रखते हैं इस जगह पर साइन थर्टी और प्लस सिक्सटी, तो इक्वल टू आपको क्या मिलेगा, साइन नाइन्टी मिलेगा। और नाइन्टी का मान जो होता है वो कितना होता है, वन होता है। तो यानी आपको जो आंसर मिला वो क्या मिला, वन मिला। ये एल एच एस हो गया। अब चलते हैं आर एच एस की तरफ। तो यानी एल एच एस का जो मान मिला आपको वो मिला वन। अब हम आर एच एस को देखते हैं, तो यहाँ हमने माना था साइन थर्टी डिग्री और यहाँ आप मान रहे हैं साइन सिक्सटी डिग्री, दोनों चीज़ों को हमने माना। अब दोनों के मान जब रखा तो यहाँ मिला वन बाई टू और यहाँ मिला रूट थ्री बाई टू, तो जो मान मिलेगा वो one plus root three divided by two मिला। यानी दोनों जो मान थे वो अलग-अलग थे, यानी आर एच एस जो है हमारा मिला not equal to L H S रहा, यानी दोनों बराबर नहीं रहे। तो यानी ये क्या हो गया, ये हो गया आपका असत्य। कारण आप समझ गए होंगे कि कारण हमने क्या बताया कि एल एच एस और आर एच एस बराबर नहीं निकले, इसलिए ये क्या निकला, असत्य निकला। अब चलते हैं, बात करते हैं सेकंड पोर्शन की। थीटा में वृद्धि होने के साथ साथ साइन थीटा के मान में भी वृद्धि होती है। तो अब इसमें हम लिख सकते हैं कि जब थीटा का मान जीरो से नब्बे डिग्री जाता है, जब थीटा का मान जीरो डिग्री से नब्बे जाता है डिग्री तक बढ़ता है, तक बढ़ता है, आप ये लिखेंगे बढ़ता है, तो साइन थीटा साइन थीटा का मान जीरो से एक तक बढ़ता है, एक तक बढ़ता है। यानी जब जीरो से नब्बे डिग्री तक हम ले जाएंगे तो ये एक से ले जीरो से लेकर एक डिग्री एक तक मान इसका जाएगा। तो ये चीज़ है, इस प्रकार ये कथन क्या है, सही है। यानी तो हम कह सकते हैं कि जो एक कथन है हमारा दूसरा वाला ये है। क्यों सत्य है? क्योंकि जीरो से नब्बे डिग्री जाने पर एक जीरो से एक मान तक ये जाता है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पर क्या है कि थीटा के मान में वृद्धि, कॉस थीटा का मान में वृद्धि होगी कि नहीं होगी, तो ये कथन असत्य हो जाता है। यहाँ एक से लेके ये जीरो तक चला जाता है, जब हम जीरो डिग्री से कहाँ जाते हैं, नब्बे डिग्री तक, इसके जस्ट रिवर्स है ये। तो यानी ये मान जो हमारा होगा वो जो है वो असत्य हो जाएगा, यानी जो थर्ड पार्ट आपका है वो असत्य हो जाएगा। यानी क्यों? क्योंकि वो जीरो से नब्बे जब जाएंगे तो इसका मान आप टेबल में देखेंगे वन से लेके जीरो तक आ जाता है। तो इस प्रकार ये चीज़ गलत हो जाती है। अब चलते हैं फोर्थ पार्ट की तरफ। तो फोर्थ पार्ट आपका देखिए क्या कहता है कि थीटा के सभी मानों पर साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है। तो सभी मानों पर, सभी मानों पर नहीं है, सिर्फ एक ही ऐसा मान है 45 डिग्री, इसी पर ये दोनों बराबर होते हैं, बाकी किसी पर भी बराबर नहीं होते। आप जानते हैं कि 30 डिग्री पर लेंगे तो साइन का जो मान आएगा वो वन बाई टू आता है, यानी साइन का मान क्या होगा, वन बाई टू होगा। और अगर कॉस की बात करें तो कॉस का मान कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, यानी दोनों अलग अलग होते हैं। लेकिन सिर्फ 45 ही एक ऐसा है जहां पर आपको बराबर मिलेंगे। तो इस प्रकार जो रीजन हुआ, तो यानी क्या कह सकते हैं इसको, इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, असत्य होगा, यानी असत्य आप यहाँ लिख सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई। अब चलते हैं फोर्थ पार्ट की तरफ, फिफ्थ पार्ट की तरफ। साइन यानी A is equal to zero degree, cot A परिभाषित नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, तालिका में हम देखते हैं कि कॉट जीरो अपरिभाषित दिया गया है, इसलिए ये कथन क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। आप तालिका में देखेंगे, तालिका के अनुसार ये परिभाषित नहीं है, यानी ये अपरिभाषित है, इसलिए ये भी कथन आपका सत्य हो जाएगा। तो हमने देखा कि इस प्रकार हम जो एक्सरसाइज आज लिए थे प्रश्नावली 8.2, इसका सेकंड पार्ट था। इसका पहला वीडियो पढ़ सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी मिलेगा आपको, और नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, आपको इसकी पूरी एक्सरसाइज भी मिल जाएगी वहाँ पर। तो मिलते हैं अब 8.3 प्रश्नावली के साथ, कुछ कॉन्सेप्ट्स, कुछ क्वेश्चंस के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो इसी के साथ आज बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।